नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है विक्रम और फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल लर्न टेक्निकल में जैसा ही दोस्तों आप जानते हैं कि हम अपने चैनल के मात्यम से आप तक पहुंचाते हैं जो की आ रही है बेंगलोर मेडिकल कॉलेज एंट रिसर्च इंसीचूट की सरव से जिसमें कि आप सभी जो है वो ओनलाइन मोट से आवेधन कर सकते हैं किसी तरह का फोर्म आपको जो है वो लंबा जोड़ा फिल नहीं करना है एक ओफलाइन एप्लिकेशन है उसको आपको फिल कर लेना और उनके बताय हुए ईमेल पर सेंड कर देना बस यही काम आपको करना है बाकी डिटेल में लोग बात करते हैं कि कौन-कौन इलिजिबल है कैसी आवेधन करना है आपको थोड़ा बहुत अंताजा लग्या होगा तो शुर से लेके लास्ट एक इस वीडियो को ध्यान से देखिए हो सकते वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे ताकि आने वाली जोब आपडेट आपको टाइम पे मिल जाए तो रुक्रीट में द दोस्तों 150 total number of vacancies है अगर बात करें salary की तो 16,500 आपको per month salary मिल जाएगी यहाँ पे अगर आपने 10th करी हुई है 12th करी हुई है और यहाँ पे जो है 8th वालों को भी मोका मिल सकता है तो अगर आप group D की जो है वो job करना चाहते हैं बैंगलोर से हैं करनाटका से हैं फिर तो जरूर आवेदन कीज़ेगा आवेदन करने के लिए नीचे email दे रखा है यहाँ पे आपको send करना है लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं detail से eligibility criteria की तो यहाँ पे दूस्तों जो हे वो consultant के लिए तो MD जो हे वो चाहिए तो यह सब चीज़े हम लोग फिलाल छोड़ देते है बात करते हैं सबसे पहले nursing officer डिप्लोमा है nursing में B.Sc. nursing कर रखिये किसी भी recognized university से जो की government of करनाटका के अंडर आती है आप apply कर सकते हैं K.N.C. यह करनाटका कोई जो होगा registration जो होना चाहिए तब ही आप apply कर पाएंगे उसके बाद जो हे अगर बात करें group D की post के लिए भी 150 total number of vac agency से 16,500 आपको salary मिल जाएगी यहाँ पे कोई भी qualification नहीं बताएगी यानि कि अगर आपके पास 8th हे 12th हे 10th हे आप apply कर सकते हैं यहाँ पे दोस्तो experience candidate भी apply कर सकते हैं freshers भी apply कर सकते हैं 15 साथ को notification आया है आप ज़रूर आवेधन कीजेगा इस email पे आपको जो हे एक form फिल करना साथ में आपके supportive document की photocopies लगा के इस email पे send करते हैं अभी बात करते हैं form कौन सा है तो form दोस्तो यह वाला है यहाँ पे आपको उपर लिख देना है किस post के लिए आप apply करना चाहते हैं group D यहाँ पे लिख दीजेगा उसके बाद यहाँ पे 24 साथ last latest से पहले पहले आपकी application वहाँ तक पहुचानी चाहिए यह email दे रहा है यहाँ पे आपको यह form फिल करके साथ में supportive document की photocopies scan copies यह सारी चीजों को scan करके उनके बताय हुए यह वाले email पे भेज देना है तो यह recruitment दोस्तों contract based पे रहेगी तीन मंत का यह contract है लेकिन तीन मंत का है इसको आगे भी continue कर सकत उसके बाद की कोई information जो है वो नहीं है कि बाद में क्या होगा लेकिन अगर आपको job की recruitment है आपको लगता है कि आपको यह काम करना चाहिए group D के में जो है वो काफी कम recruitment निकलती है ऐसे किसी भी जो है वो government institute में तो अगर मोका मिलता है जाना चाहते है जा सकते है तो यही दोस आपको आपको वीडियो को देखने के लिए और आशा करता है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी समझाई होगी वीडियो से related questions कमेंट सेक्चन में पूछे चैनल को सबस्क्राइब करें मिलते हैं next वीडियो में